नमस्कार दोस्तों स्वागा थे आप सभी लोगा सोनों स्टडी क्लासे यूटूब चैनल दोस्तों आज मैं आपसे लोग अंसी आटी बुक क्लास टैन्थ समाजी विज्यान चैप्टर दो संगवाद फरप्रस उत्तर मैं पलोगोस वीडियों बताऊंगा नेमडखित प्रस् प्रस्तम्बर एक भारत की खाली राजनितिक नक्से पर इन राजियों की उपरस्तिती दर्शाईए मडिपूर, सिक्कीम, चैटिसगर और गोवा उत्तर मैं पाप दिख लिजी सिक्कीम, चैटिसगर, मडिपूर, गोवा प्रस्तम्बर दू, बीशु की खाली राजनितिक मान्चित्र पर भारत की अलाबा संगे सासन वालित तीन देशों की अवस्तिती बताएं और उनके नक्से को रंग से भरी उत्तर, कर्नाडा, अमेर्का और वेल्जियम मान्चित्र आप देख लिजी प्रस्तम्बर तीन, भारत की संगे ब्यवस्ता में वेल्जियम से मिलती जुलती एक विसीस और उससे अलग एक विसीसता को बताएं उत्तर, वेल्जियम से मिलती जुलती ब्यवस्ता, भारत में सविधान ने मौलिक रूप से दो इस्तरी सासन ब्यवस्ता का प्राउधान किया था संग सरकार द्वारा राज सरकारे केंदर सरकारे को पूरे भारती संग का प्रतिन जित्व करता था और अलग अलग राजियों के लिए राज सरकारे होंगी केंदर और राजियों के बीच सक्तियों का बटवारा सविधान में विशियों के तीन सूचियों के द्वारा कर दिया गया वेल्जियम में भी केंदर और राज दो परकार की सरकारे हैं और दोनों ये अपने अपने छेतर में सोदंतर है वेलजियम से अलग एक विसेशता केंदर और राजे सरकारू के बीच सत्ता का बटवारा हमारे सविधान की बुनियादी बात है अधिकारो के इस बटवारे में बदलाओ करना आसान नहीं है अकेले संसद इसमें परिवर्तन नहीं कर सकती इसके लिए पहले संसद की दूनों सदनों को दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पास होना करना होगा फिर कम से कम आधे राजियों की विधासभावों से उसे मंजूरी करवाना होगा इसलिए इस विसेशता कुकठोर सविधान कहते हैं यह संग्यात्मक सासन के लिए जिरूरी है प्रस नमबर चार सासन के संग्य और इकात्मक स्वरूपों में क्या क्या मुख्य अंतर है इसे उधारनों के माध्यम से संद पश्ट करें उत्तर क्रमस, सुची, संग्यात्मक सरकार, इकात्मक सरकार सुची सरकारों का संगात्मक सास्तर में दो संगात्मक सास्तर में दो संगात्मक सास्तर में दो संगात्मक सास्तर में दो संगात्मक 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 संगात् में एकात्मक सासन ब्यवस्था है सरकारों की अधिकार एकात्मक सरकार में दूनों प्रकार की सरकारें को अपने अधिकार सविधान द्वारा पराप्त होते हैं जिससे कोई सरकार दूसरी सरकार पर नियंतरन न कर सके एकात्मक सासन में एक ही सरकार प्रमुक होती है वो अपनी सुधा के लिए राजियों राजिस सरकारों का निर्मार करती है किन्तु उन्हें सक्तियां सविधान द्वारा प्राप नहीं होती बलकि केंदर सरकार उन्हें कुछ सक्तियां दे सकती है सासन में सविधान से संसोधन एक जटिल प्रिक्रिया द्वारा किया जाता है जो कानून बनाने की प्रिक्रिया से अलग होती है इसके लिए केंद्र और राज दोनों सरकारों की सहमती आवस्यक होती है जैसे भारत तथा अमीरिका में इकात्मक सरकार में सविधान में संसोधन करने की प्रिक्रिया बहुत सरल होती है केंदर सरकार जब चाहे तब सविधान में परिवर्थन कर सकती है जैसे इंगलेंड तब फ्रांस में नंबर चार नागरिक्ता संगहात्मक सासन वाली देशों में लोगों की दोहरी नागरिकता प्राप्त होती है जैसे अमेर्का में रहने वाला वेक्ती रहने वाला कोई वेक्ती अमेर्का का भी नागरिक होगा तथा जिस राज में वह रहता है वहां का भी नागरिक कहलाएगा परन्तु भारती संगे बिवस्था इसका अपवाद है यहाँ पर लोगों को दोहरी नागरिता की जगए एक हरी नागरिता प्राप्त है यानि भारत का नागरिक कीवल उस राज्य का नागरिक नहीं है जिसमें वह रहता है इकात्मक सासन वाले देशों में है रहने वाले लोग कीवल अपने देश की नागरिक कहलाते हैं चाहे वे उसके किसी भी भाग में रहते हों जैसे इंग्लेंड में रहने वाले वेक्ति कीवल बिटिस कहलाते हैं उन्हें इक हरी नागरिक ता प्राप्त होती है नमबर पांच वितिय स्वायता अंगरा संगात्मक सासर में दूनों प्रकार की सरकारे को वितिय स्वायता प्राप्त होती है दूनों सरकारों की राज्यस्थ के अलग-अलग सुरोत निर्धारित है एकात्मक सासर में राज्यसरकारों को वितिय स्वायता नहीं होती ये पून रूप से केंदर सरकार पर निर्धर करते हैं नमबर शव नियाई पालिका भी भूमिका संगात्मक सासर में नियाई पालिका महत्पून भूमिका निभाती है केंद्र और राजियों की बीच होने वाले जगड़ों और जगड़ों को निप्टाती है तथा सविधान की ब्याख्या भी करती है जैसे भारत और अमेरिका में नियाई पालिका सरकारों दोरा बनाए गए कानूनों की जाच करती है जसा सविधान की ब्याख्या करती है इसलिए उसे सविधान का सा रच्छक कहते है एकात्मक्देसों में नयाई पारिका की भूमिका महत्पूर नहीं होती वहां सारी सक्तियां केंदर सरकार के हातों में होती है यदि कोई राजी सरकार उससे कहे अनुसार काम ना करे तो वो उसे समाप्त कर सकती है प्रस्तमबर पाँच और 1992 की सविधान संसुधन की पहले और बाद में इस्थाने सासन के दू महत्पून अंतरों को बताएं उतर भारत में सत्ता के विकेंदरी करन के लिए सभी राजियों में गाओं के स्थापणा के गई थी पर उन्हें राज सरकारों के सीधे नियंतर्ण में रखा गया था इस इस्थाने सरकारों के लिए नियमित धंक से चुनाव भी नहीं कराय जाते थे इसके पास न तो कोई अधिकार था न कोई संसाधन 1922 में सविधान में संसोधन करके लोकतांत्रिक सासन ब्यवस्था के तीसरे इस्तरकों मंजूरी बनाया गया नमबर एक जब इस्थान या सोसासी निकायो के चुनाव नियमित रूप से कराना सविधानिक बाद है नमबर दो निर्वाचित सोसासी निकायो के सदस्य तथा पतादिकारियो के पदो में अनुसूचित जातियों जन जातियों और पिछडी जातियों के लिए सीटे आरचित है 3. राज सरकार को अपने राजस्व और अधिकारों का कुछ हिस्सा इन इस्थानिय सो सासी निकायों को देना पड़ता है 4. कम से कम एक तिहाई पद महिलाओं के लिए आरच्छी थे 5. हर राज में पंचायत और नगरपारी का चुनाओ कराने के लिए राज चुनाओ आयोग नामक स्वतंतर संस्था का गठन किया गया है इस संसुधन द्वारा स्थान इस्थान पर सासन को अधिक सक्तिसाली और प्रभावी बनाया गया प्रस्तमबर चुब रिख्ट स्थानों को भरी चुकि अमेरिका तरह का संग है इसलिए वहां सभी इकायों को समान अधिकार है संगे सरकार के मुकाबले प्राप्त है लेकिन भारत की संग है प्राली की है और यहां कुछ राजियों को औरों से ज़्यादा सक्तियां प्राप्त है उतर चुकि अमेरिका सोतंत्र राष्टों के साथ आकर संग बनाने की तरह का संग है इसलिए वहाँ सभी इकायों का समान अधिकार है संगे सरकार के मुकाबले प्राप्थ अधिकार सक्ति साली हैं लेकिन भारत की संगे प्रणाली आंतरिक विवित्ता को ध्यान में रखते हुए बनाए गए संग की है और यहाँ कुछ राज्यों और औरों से जधा सक्तियां प्रापत है प्रस्ट नमर साथ, भारत की भासा नीती और तीन प्रक्रिया दी गई हैं, इनमें से आप जिसे ठीक समझते हैं, उसके पच्छ में तर्क और उधारण दें संगीता, प्रमुक भासाओं को समाहित करने की नीती निराश्ट एक्ता को मजबूत किया है अर्मान, भासा के आधार पर राज्यों के गटनों ने हमें बाड़ दिया है, हम इसी कारण अपने भासा के प्रती सचेत हो गए हैं हरीस, इन नीती ने अन्य भासाओं के उपर अंग्रेजी के प्रभुत्तों को मजबूत करने भर का काम किया है नमबर तीन, संगीता का भारत की भासा निती पर तरक सही है उसका कहना है कि प्रमुख भासाओं को समाहीत करने की निती निराश्ट एकता को मजबूत किया है भारत में 40% लोग हिंदी बोलते हैं, हिंदी के अतरिक्त भी बहुत सी भासाओं बोली जाती है यदि किसी एक भासा को प्रमुख बना दिया जाता है तो अन्य भासा ये लोगों के सामने कई समस्याएं खड़ी हो जाती भारती राज नेताओं ने सभी प्रमुख भासाओं को समाहित करके जो लचीला रुख अपनाया उसी से हमारे देश में सांती व व विवस्ता बनी हुई है तथा हम स्रिलंका जैसे ग्रेजुद व असांती की स्तिती में पहुशने से बस चुके हैं प्रस्त नमबर आठ संग्य सरकार की एक विसिष्टा है राश्टी सरकार अपने कुछ अधिकार प्रातिय सरकारों को देती है अधिकार विधाईका, कारिपारिका और नयाईपालिका के बीच बढ़ जाते हैं गव, निर्वाचित पदादिकार ही सरकार में सरवच्चत तागत का उप्योग करते हैं गव, सरकार की सकती सासन के विविन इस्तरुक के बीच बढ़ जाती है प्रस्त नमबर न भारतियस सविधान की विविन सूचियों में दर्ज कुछ बिसे यहां दिये गए हैं उन्हें नीचे दी गई तालिकां में संग्य रूपची, राज्य सुची और मनवती सुची वाले समुहों में लिखें को रच्छा, ख, पुलीस, ग, कृसी, ग, सिच्छा अंगो बैंकिंग, च, बन, च, संचार, ज, बैपार, ज, बिवा संग्य सुची, राज्य सुची, समुहों में लिखें सासन के विविन इस्तरों और उनके कानून बनाने के अधिकार छेत्र की जुड़ेत दिये गए हैं इन में से कौन सा जुड़ा सही मेल वाला नहीं है राज्य सरकार राज्य सुची, केंदर सरकार संग्य सुची, केंदर और राज्य सरकार समवर्ती सुची, इस्थानी सरकार और सिष्ट अधिकार उत्तर गो इस्थानी सरकार और सिष्ट अधिकार प्रश्ट नमबर 11 सुची 1 और सुची 2 में मेल डूड़े और नीचे दिये गए कोड की आधार पर सही उत्तर चुने सुची 1 नमबर 1 भारती संग, नमबर 2 राज्य, नमबर 3 नगर निगम, नमबर 4 ग्राम पंचायत सुची 2 और प्रधान मंत्री बो सरपंच, स राजिपाल दो मेर सारी गा मा, सा दो ओ बो सो, री बो सो दो ओ, गो गा, ओ सो दो बो, मा सो दो ओ बो उत्तर गा, नमबर 2 अ, दो, सो, तीन, दो, बो, चार, बी प्रस्तमबर 12 इन बयानों पर गोर करें उत्तर, संग्य ब्यवर्स्ता में संग और प्रातिय सरकारे, सरकारों के अधिकार इस्पष्ट रूप से तय होते हैं भारत एक संग है क्योंकि केंद्र और राज सरकारों के अधिकार सविधान में इस्पष्ट रूप से दर्ज है और अपने अपने बिस्यू पर उनका इस्पष्ट अधिकार है स स्रिलंका में संग्य विवर्स्ता है क्योंकि उसे प्रांतों में बाट दिया गया है भारत में संग्य विवर्स्ता नहीं रही क्योंकि राजियों के कुछ अधिकार इस्थानी सासन की इकायों में बाड़ दिये गए है उपर दिये गए बयानों में कौन-कौन सही है सा, अ, ब, और स, री, अ, स, और द, गा, अ, और ब, मी, व, ब, और स, उतर, गा, अ, और ब, सही है अगर वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करें, सेयर करें, कमेंट करें और नेच्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यू फूर वाचिंग